नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आप सभी के अपने चैनल Apna Ghar Construction में। आज हम लोग हजार स्क्वायर फीट छत ढलाई में कितना खर्चा आएगा उस चीज़ को देखेंगे, कितना मटेरियल में लगेगा, कितना लेबर में लगेगा, और हम लोग को जो देना है ग्रेड किस मिक्स में देना है वो भी देखेंगे कि आपको जो सीमेंट बालू गिट्टी या क्या कंपोजिशन रखना है ये भी हम लोग देखेंगे। उसके बाद आपको जो छड़ देना है कितना गैपिंग के दे, पे देना है वो भी देखेंगे। तो सारा चीज़ को हम लोग कवर करने वाले हैं, तो काफ़ी हेल्पफुल आप सबके लिए वीडियो होने वाला है। तो जैसा कि आप सभी देख सकते हैं अपने लैपटॉप स्क्रीन पे है, तो हज़ार square feet slab cast cost India में क्या आने वाला है, ठीक है। पच्चीस बाय चालीस का हम लोगों ने प्लान देखा हुआ था, पच्चीस बाय चालीस का ही हम लोगों ने प्लॉट लिया हुआ है। सीमेंट सैंड एग्रीगेट, उसके बाद देखिए छड़ कितना लगेगा और लेबर कॉस्ट हमें कितना देना पड़ेगा। तो एक एक चीज को हम लोग डिस्कस करेंगे। अब सबसे पहले हम सीमेंट की बात करते हैं। तो सबसे पहले सीमेंट जो है हमें 120 बैग लगने वाला है और अभी जो है सीमेंट का रेट हाई चल रहा है, तो कम से कम चार सौ चालीस रुपये A C C F two R लीजिए या फिर अल्ट्राटेक का प्रीमियम लीजिए या किसी भी कंपनी का आप अगर कास्टिंग के लिए सीमेंट लेते हैं तो 440 के आसपास आपको रेट पड़ने वाला है। तो बावन हज़ार आठ सौ आपको सीमेंट में खर्चा आ जाएगा। अब मैं बात करूं सीमेंट का बात कर लिया तो क्या रेशियो हमें रखना है, तो हमें ढलाई जो करना है वो एम ट्वेंटी ग्रेड में ढलाई करना है। एम ट्वेंटी ग्रेड का मतलब क्या होता है, अगर एक बोरी आप दे रहे हैं सीमेंट, ठीक है, तो डेढ़ बोरी आप उसमें मिक्स करें बालू और तीन बोरी आप लोग क्या मिक्स करें गिट्टी, तभी आप लोग अपना कास्टिंग करें छत का। तो कास्टिंग का क्या रेशियो होने वाला है ये मैंने बता दिया। उसके बाद हम लोग छड़ अगर आगे अगर छड़ की बात करेंगे तो वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा, तब हम लोग क्या गैपिंग पे छड़ देना है वो भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले ये देख लिया। और सीमेंट लेने टाइम जो हमें ध्यान रखना है, क्या ध्यान रखना है, जो सीमेंट का जो डेट होना चाहिए, मैन्युफैक्चर डेट जरूर देख के लेना है। मैक्सिमम जो होना चाहिए एक मंथ पुराना सीमेंट होना चाहिए। और कोशिश करें कि आप लोग रैक से ही मंगवाएं। रैक से अगर ढलाई टाइम मंगवाते हैं तब आपको रिसेंट माल दो चार दिन पहले का मतलब एकदम रिसेंट माल मिल जाएगा, ठीक है। गोदाम से लेने का ना कोशिश करें। अब जितना एक मंथ के बाद जितना जित समय बीतते जाता है उतना स्ट्रेंथ डिक्रीज हो जाता है सीमेंट का, ये आपको ध्यान रखना है। अब हम लोग बात करें सैंड की, तो सैंड आपको अढ़ाई सौ सी एफ टी मतलब अढ़ाई टेलर के आसपास आपको सैंड लगने वाला है। पचास रुपए पर सी एफ टी अभी सैंड चल रहा है मेरे एरिया में, मैं बिहार में भागलपुर से हूँ तो मैं उस एरिया का बता रहा हूँ। रेट आपको आप अपने एरिया का यहाँ पे किसका बालू और गिट्टी का अपने को ऐड कर लेना है। बारह हजार पाँच सौ रुपये में सैंड में लग जाएगा। अगर आप लोग क्या कर रहे हो, अगर ये जो मात्रा है, ठीक है, एक दे रहे हो आप, एक धम्मा दे रहे हो, ठीक है, अगर दे रहे हो सीमेंट, ठीक है, ढाई अगर आप दे रहे हो बालू और ढाई गिट्टी, ठीक है, दो दो या जो भी कंपोजिशन आप अपने मन से लगा रहे हो मिक्स का, ठीक है, बालू और गिट्टी अगर सेम कंडीशन में रख रहे हो तो उस कंडीशन में आपको चार चार सी एफ टी दोनों चीज मंगवाना, मैं ये भी क्लियर कर दिया। लेकिन कास्टिंग करने टाइम आपको ध्यान रखना है कि एम ट्वेंटी ग्रेड से ही हमें करना चाहिए, ठीक है। अगर आप इस ग्रेड से कर रहे हैं तो गलत कर रहे हैं कास्टिंग, ठीक है। अगर कर रहे हैं तो उस कंडीशन में क्या करना है, आपको चार सी एफ टी बालू मंगवाना है, चार सी एफ टी गिट्टी मंगवाना, दोनों बराबर क्वांटिटी में। अब हम लोग गिट्टी करेंगे क्योंकि हम लोग एम ट्वेंटी से कैलकुलेट करें तो एम ट्वेंटी से ही मैं बताऊंगा वीडियोज में, ठीक है। अब गिट्टी की बात करें तो अढ़ाई सौ सी एफ टी अगर सेंड लग रहा है तो पाँच सौ सी एफ टी गिट्टी लगेगा और पचासी रुपये सी एफ टी मेरे एरिया में चल रहा है तो लगभग बयालीस हजार पाँच सौ का आपको क्या गिट्टी लग जाएगा, ठीक है। मैं बालू में क्या रख, ध्यान रखना है कि बालू हमारा फ्रेश होना चाहिए और मोटा दाना होना चाहिए जब हम लोग कास्टिंग कर रहे हैं, आरसीसी वर्क कर रहे हैं, ठीक है। मोटा दाना होना चाहिए और क्या साफ होना चाहिए। गिट्टी में हमें क्या ध्यान रखना है, गिट्टी जो होना चाहिए, जो मिक्सिंग होना चाहिए वो दस बीस परसेंट, मतलब छोटा गिट्टी जो होना चाहिए वो कम मात्रा में होना चाहिए। मिक्सिंग जरूर होता है, हर एक गिट्टी में थोड़ा बहुत मिक्सिंग आता है। अब ये ना हो कि फोर्टी थर्टी परसेंट का रेशियो मिल जाए कि मिक्सिंग ज्यादा है हमारा, बड़ा गिट्टी कम है, तो वो हमें नहीं लेना है। मिक्सिंग जिसमें कम रहेगा वही गिट्टी हमको लेना है, ठीक है। एग्रीगेट में इस बात का आपको ध्यान रखना चाहिए खरीदने चाहिए। अब सरिया की हम लोग बात कर लेते हैं। <clears throat> सरिया जो आपको लगने वाला है लगभग नौ सौ से हजार केजी जो लगेगा आपको, नौ सौ से मैं बता रहा हूँ, नौ सौ से लेके हजार केजी जो हमें सरिया लगता है वो लगेगा आपको एट एम एम, ठीक है, और दस एम एम। सिंपल तरीका है, अगर आप लोग टू वे स्लैब और वन वे स्लैब अगर नहीं देखना जानते हैं या नहीं देखते हैं, ठीक है, जनरली कंडीशन में अगर छोटा घर बन रहा हो तो ये सब ध्यान नहीं रखा जाता है क्योंकि ये चीज पॉसिबल नहीं हो पाता। तो उस कंडीशन में क्या होता है कि आप समझ लें, अगर ये हमारा स्लैब है, ठीक है, देखिए ये हमारा पच्चीस फीट वाला एरिया है, ये हमारा चालीस फीट वाला एरिया है, तो उस कंडीशन में क्या करना है, ये जो लाइन बिछाना है वो दस एम एम का बिछाना है, ठीक है। इसी में हमें क्रैंक तोड़ना है, ये दस एम एम का बिछा दिए और ये वाला जो बिछाना है वो आठ एम एम का बिछाना है लॉन्गर स्पैन में, ठीक है। इसमें हम लोग क्रैंक बार तोड़ देंगे, इसमें हमें क्रैंक बार नहीं तोड़ना। जिसको हम क्रैंक बार अल्टरनेट में हम लोग क्रैंक बार तोड़ेंगे उसके नीचे एक एक्स्ट्रा बॉटम लगा देंगे, ठीक है। उस कंडीशन में बताता हूँ, नौ सौ से दस सौ केजी लगभग आठ एम एम दस एम एम लग जाएगा और ढाई सौ केजी के आसपास तीन सौ केजी के आसपास आपको बारह एम एम लगेगा जो बीम में जाएगा, ठीक है। मैं मिनिमम जो अभी बीम का साइज लेके चल रहा हूँ दस बाय दस का साइज में बीम लेके चल रहा हूँ और ये दो फ्लोर का मैं बता रहा हूँ, ठीक है। दो फ्लोर के लिए अगर दस बाय दस साइज का बीम हम लोग दे रहे हैं तो काफी है, इसीलिए मैं कैलकुलेशन उसी के आधार पर कैलकुलेशन मैं बता रहा हूँ, ठीक है। विदाउट बीम घर ना बनाए क्योंकि अगर उसके ऊपर सेकंड फ्लोर डालते हैं तो लोड छत पे आपका चले आता है, तो विदाउट बीम घर नहीं बनाए। सरिया बारह सौ केजी होगा, तिहत्तर रुपए केजी अभी आपको अच्छे ब्रांड का स्टील मिल जाएगा, चौहत्तर पचहत्तर रुपए केजी आपको टाटा टिस्कॉन मिल जाएगा। वही आपको आ, कैप्टन स्टील की बात करें तो इकहत्तर बहत्तर रुपए केजी कैप्टन स्टील मिल जाएगा। लोकल ब्रांड तो आपको सत्तर रुपए के आसपास मिल जाएगा। तो मैं तिहत्तर रुपए बीच का रेट पकड़ रहा हूँ, तो लगभग देखिए सतासी हजार छह सौ रुपए आपको छड़ में लग जाएगा। और गैपिंग जो रखना है दस एम एम में आपको पाँच से छह इंची के बीच का गैपिंग रखना है और आठ एम एम में पाँच इंची एकदम गैपिंग रखना है। इस बात का हमें ध्यान रखना है। बीच में सेंटर टू सेंटर दो बार के बीच का जो डिस्टेंस होगा ये डिस्टेंस होगा, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। और क्रैंक बार जहां हमारा बीम होता है, ये हमारा बीम पोजीशन है, तो यहाँ आके क्रैंक जरूर टूटेगा, इस बात का भी हमें ध्यान रखना है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग बात कर लेते हैं लास्ट लेबर रेट की। तो लेबर रेट में क्या एक हजार स्क्वायर फीट है, ठीक है, एक हजार स्क्वायर फीट का मैं बात कर रहा हूँ। अगर आप लोग छत ज्यादा बाहर निकालते हो तो उस कंडीशन में आप एरिया बढ़ जाता है, तो फिर आपको क्या होगा, ये सारा चीज इंक्रीज हो जाएगा। एक हजार स्क्वायर फीट लेबर रेट में मिनिमम पचपन रुपए स्क्वायर फीट लेगा। अगर ग्रामीण इलाके में हो तो चालीस रुपए स्क्वायर फीट में भी ढलाई करता है, चालीस से पैंतालीस रुपए पर स्क्वायर फीट में। अगर छोटा शहर है आपका तो फिर पचास रुपए से लेके पचपन रुपए साठ रुपए तक होता है, और बड़े शहरों में ये पैंसठ रुपए तक भी पर स्क्वायर फीट जा सकता है लेबर रेट। तो मैं पचपन रुपए लेबर रेट पर चलता हूँ तो पचपन हजार रुपए खर्चा किसमें हमें लेबर रेट में आ जाएगा। अब टोटल कॉस्ट की बात करें तो दो लाख पचास हजार चार सौ रुपए टोटल कॉस्ट आ रहा है, ठीक है। अब एक हजार स्क्वायर फीट में पर क्या खर्चा आया, लेबर प्लस मटेरियल मिला के ढाई सौ रुपए पर स्क्वायर फीट खर्चा आया। तो दोस्तों इस वीडियो में यहीं तक रहेंगे, आशा करूंगा आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे, अगर हेल्पफुल लगा होगा, अगर इस वीडियो में कहीं भी डाउट है, कुछ भी पूछना है तो कमेंट करके जरूर पूछ सकते हैं। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो लाइक करें, हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें। इसी तरह के वीडियोज मैं लगातार आप सभी के लिए लेके आते रहता हूँ। हमारे चैनल पर लगातार हाउस प्लान रिलेटेड वीडियोज आते रहता है। आपके नए नए जैसा मंथ स्टार्ट होता है वैसे मैं सरिया का रेट लेके आता हूँ आप सभी के लिए अलग अलग ब्रांड का, कि इस मंथ क्या रेट में उछाल आया, क्या डिक्रीमेंट। तो आप सभी के लिए बहुत ही हेल्पफुल वीडियोस मैं लगातार लाता रहूँ, आप लोग सपोर्ट जरूर करें दोस्तों। तो दोस्तों इस वीडियो में यहीं तक रखते हैं, आशा करूंगा आप सभी को अच्छा लगा होगा वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगे जरूर एक बार लाइक कर दें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आप सभी के अपने चैनल Apna Ghar Construction में। आज हम लोग हजार स्क्वायर फीट छत।